प्रेज the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज सुबह की प्रार्थना में। और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, फिर हम आपके लिए और आपके परिवार के लिए प्रार्थना करेंगे। आप हमारे साथ में इस पूरी प्रार्थना में बने रहें। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं प्रेरितों की किताब उसका सात अध्याय और साठ पद से, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
फिर उसने घुटने टेक कर ऊंचे शब्द में पुकारा, हे प्रभु, यह पाप उन पर मत लगा। और यह कहकर वह सो गया। आमीन।
दोस्तों, यहां पर कुछ इस प्रकार से हुआ जब स्तिफनुस ने प्रचार करना शुरू किया। प्रभु यीशु मसीह का जब वो प्रचार कर रहा था तो उसने भाषण दिया और बहुत सारे लोग उसे सुन रहे थे। और अंत में ऐसा हुआ कि उन लोगों ने उसे पकड़ा और उसे घसीट कर नगर के बाहर ले गए और वहां उन्होंने उस पर पथराव किया। जब वे उस पर पथराव कर रहे थे तब स्तिफनुस ने घुटने टेके और कहा, हे प्रभु, मैं अपने प्राणों को तेरे हाथों में सौंपता हूं।
Yes.
और कहा, प्रभु, इन लोगों के पाप को इनके ऊपर मत लगाना। प्रभु, जो ये अपराध कर रहे हैं, जो ये अपराध कर रहे हैं, जो ये मुझे मार रहे हैं, इसके बदले तू इन्हें दंड मत देना, तू इन्हें क्षमा कर देना।
Yes.
प्रभु, तू इन्हें क्षमा कर देना।
Amen.
और एक तरीके से स्तिफनुस ने भी उन लोगों को क्षमा किया जो लोग उसे पत्थर मार रहे थे, जिन्होंने उसे मार डाला।
Yes.
दोस्तों, यहां पर हम देखते हैं स्तिफनुस ने उन लोगों को क्षमा किया और उन लोगों के लिए क्षमा की प्रार्थना की जिन लोगों ने उसे मृत्यु दंड दे दिया, जिन लोगों ने उसे मौत दे दी।
Yes.
क्यों उसने ऐसा किया? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने यही सिखाया। प्रभु यीशु मसीह ने भी अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा किया और अपने चेलों से यही कहा, अपने लोगों से यही कहा कि तुम भी अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा करो, अपने अपराधियों के गुनाहों को क्षमा करो, उन लोगों को क्षमा करो जो तुम्हारे विरोध में अपराध करते हैं, जो तुम्हें गलत कहते हैं, जो तुम्हें मारते हैं, जो तुम्हारे साथ गलत व्यवहार करते हैं, उन्हें क्षमा करो।
Yes. Yes.
इसी वचन को स्तिफनुस ने फॉलो किया और इसलिए उसने अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा किया।
Yes. Amen.
परंतु जब हम आज देखते हैं तो हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो एक दूसरे को क्षमा नहीं करते हैं, एक दूसरे को माफ नहीं करते हैं।
Yes.
वो कहते हैं कि इसने मेरे साथ में बुरा किया, मैं कभी भी इसे क्षमा नहीं करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं इसे क्षमा नहीं करूंगा, मैं इससे बात नहीं करूंगा, इससे कोई रिश्ता नहीं रखूंगा।
Yes.
परंतु मेरे दोस्तों, यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, यदि आप उसके पीछे चल रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आप प्रभु यीशु मसीह की तरह, स्तिफनुस की तरह अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा करें।
Yes. Hallelujah. Yes.
एक व्यक्ति प्रभु यीशु मसीह के पास आया, उसने कहा, प्रभु मेरा भाई यदि मेरे विरोध में पाप करे तो मैं कितनी बार उसे क्षमा करूं? तो प्रभु यीशु मसीह ने कहा, सात के सत्तर गुने बार तू उसे क्षमा कर। दूसरे शब्दों में यदि मैं कहूं, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि तू उसे लगातार क्षमा ही करता रहे।
Amen.
दोस्तों, यही प्रभु यीशु मसीह सिखाते हैं। यदि आज आपके जीवन में ऐसा है जब आपने अपने भाई को, अपने दोस्त को, अपने अपने परिवार के लोगों को, अपने पड़ोसी को, अपने रिश्तेदार को, अपने साथ में काम करने वाले को क्षमा नहीं किया है, तो मैं आज आपसे कहूंगा कि उसे आप क्षमा करें।
Yes.
चाहे आपके विरोध में उसने कुछ भी क्यों ना किया हो, चाहे उसने आपको मारने का प्रयत्न किया हो, चाहे उसने आप पर झूठे आरोप लगाए हो, चाहे उसने आपसे लड़ाई झगड़ा किया हो, चाहे उसने आपको क्षति पहुंचाई हो, या फिर आपसे कुछ ले लिया हो, या फिर कुछ भी उसने किया हो, लेकिन यदि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं तो आपको चाहिए कि आप उसे क्षमा करें, आप उसे माफ कर दें, तभी आप प्रभु यीशु मसीह के चेले ठहरोगे।
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen.
यहां पर हम देखते हैं जब लोग स्तिफनुस को पथराव कर रहे थे तब स्तिफनुस ने कहा कि देखो, मैं प्रभु को परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा देखता हूं। उसके लिए स्वर्ग खुल गया और उसने परमेश्वर की महिमा को देखा और उसने उन लोगों को क्षमा किया जिन्होंने उसके विरोध में गुनाह किया।
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes.
सो दोस्तों, आज सुबह में मैं आपसे कहना चाहूंगा कि समय होगा जब आप लोगों के गुनाहों को क्षमा करें, जिन्होंने आपके साथ में बुरा व्यवहार किया, जिन्होंने आपके साथ में गलत किया, उन्हें आज आप क्षमा कर दें।
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
क्षमा करने का मतलब केवल ये नहीं कि आप मुंह से कहकर उन्हें क्षमा कर दें और जब कभी उन्हें देखें तो उन्हें गलत दृष्टि से देखें या फिर आपके मन में वही कूड़ा कबाड़ रहे। नहीं, क्षमा करने का मतलब ही यही है कि उन्हें हमेशा के लिए क्षमा कर देना। आप यदि वो आपसे मुलाकात करते हैं, यदि आपकी मुलाकात कहीं होती है तो आपको नॉर्मली व्यवहार करना है, मानो उस व्यक्ति ने आपके साथ कभी कुछ गलत किया ही ना हो।
Yes. Yes.
ऐसा आपको करना है। केवल रिश्तों को तोड़ देना नहीं है, बल्कि आप फिर से उन रिश्तों को बना सकते हैं उन्हें क्षमा करके।
Amen. Yes.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
Amen.
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों के जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्मों कर रहा है। उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
सबको जय मसीह की जय। मेरा गवाही यह है कि मैं दस दिन से खाना नहीं खा रहा था। इसके बाद मैं डॉक्टर के पास गया तो मुझे टाइफाइड था। टाइफाइड था। इसके बाद मैं प्रेयर के लिए सिस्टर ब्रदर और पीके ब्रदर और सिस्टर Amrita के पास भेजा। इसके बाद उन्होंने मेरे लिए प्रेयर किया। इसके बाद छः दिन के बाद फिर मैं डॉक्टर के पास गया तो टाइफाइड मेरा नॉर्मल हो गया। इसलिए मैं प्रभु को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ एवं सिस्टर Amrita एवं पीके ब्रदर और उसके पूरे टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। जय मसीह की।
सो हम परमेश्वर पिता का हृदय से धन्यवाद करते हैं सुंदर सी गवाही के लिए, जिसे सुनकर आज की सुंदर सुबह में हम उत्साहित हुए हैं। सो प्रभु इस गवाही के द्वारा आपको आशीष दे। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर सुबह में, आज के इस भोर के प्रकाश में अपने प्यारे प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। और हम आपको उत्साहित करना चाहते हैं, मोटिवेट करना चाहते हैं कि यीशु से प्रार्थना कीजिए, वो आपकी प्रार्थना का उत्तर सुनकर देंगे। सो आइए प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं हमारे प्यारे प्रभु यीशु मसीह, हमारे पिता, हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं पिता, आपकी बड़ाई करते हैं प्रभु। आप सर्वशक्तिमान हैं प्रभु, आप विलंब से कोप करने वाले अति करुणा में परमेश्वर हैं पिता, करुणा करने वाले, दया से भरे हुए, प्रेम से भरे हुए परमेश्वर है खुदा, भलाइयों को दिखाने वाले परमेश्वर हैं प्रभु। हम आपको ऊंचा ऊंचा और ऊंचा करते हैं, आराधना करते हैं, स्तुति करते हैं। ओ thank you Lord Jesus. हाँ प्रभु, तू की तारीफ के योग्य है, स्तुति के योग्य है, प्रशंसा के योग्य है, जय जयकार के योग्य है। हाँ प्रभु यीशु मसीह, जय जयकार के नारे लगाते हुए, गाते हुए प्रभु जी हम तेरी स्तुति करते हैं परमेश्वर। हाँ खुदा, क्योंकि आपके जैसा कोई नहीं यीशु मसीह। हम सबको तूने पाप के दलदल की कीच से छुड़ाया। हाँ प्रभु, हमें अपने बेटा और बेटी बनाया प्रभु। संसार के उस गलत बातों से उभार कर प्रभु तू हमें अपनी, अपने राज्य का वारिस बनाने के लिए ले आया प्रभु। धन्यवाद तूने हमें आवाज लगाई प्रभु। धन्यवाद तूने हमें अपनी, अपना बेटा और बेटी बनाया, अपना स्वर्ग का वारिस बनाया प्रभु। तेरा धन्यवाद करते हैं, स्तुति करते हैं प्रभु। सच में मेरे प्रभु तेरी उस भलाई के लिए, तेरे उस प्रेम के लिए, तेरी उस दया के लिए प्रभु जो हम सब पर बनी हुई है प्रभु जी। Thank you Lord for everything Lord Jesus. Thank you for your goodness Lord, thank you for your love and thank you for your mercy Lord Jesus, because you are a holy, holy and holy Lord. Thank you Father for everything, everything in the morning Lord Jesus. Thank you Father. धन्यवाद परमेश्वर, इस सुंदर सुबह में हम तुझे धन्यवाद की भेंट को अर्पित करते हैं। हाँ कहते परमेश्वर कि आज की सुंदर सुबह में प्रभु हम सबको गाइड कीजिए, रात भर में सुरक्षित रखा, संभाले रखा, मीठी नींद दिया प्रभु, और ये नया दिन दिया कि इस नए दिन में हम वो नए कामों को करें, वो नई योजनाओं को, अ, पूरा करें प्रभु जो तूने हमारे लिए बनाई है प्रभु, और तुझे आनंदित करने पाए प्रभु, तुझे खुश करने पाए प्रभु। हम वैसा जीवन जिए प्रभु जैसा तुझे भाता है प्रभु जी। एक पवित्र, एक अच्छा, एक पाप रहित जीवन हम जीने पाए पिता परमेश्वर। ऐसा जीवन आप हम सबको दीजिए प्रभु जी। लॉर्ड, हम सब आपको महिमा देते, आदर देते, आपका सम्मान करते प्रभु कि सच में आपने हम सबको चुना और बचाया और हम सबको नया जीवन दिया और अपने आप में नई सृष्टि बनाया। धन्यवाद, विशेष का धन्यवाद करते हैं आज के सुंदर वचन के लिए परमेश्वर। जिस प्रकार प्रभु स्तिफनुस ने परमेश्वर प्रभु अपने गुनहगारों को, अपने अपराधियों को जिन्होंने उसके प्राणों को ले लिया प्रभु, उन्हें क्षमा किया, और प्रभु तुझसे उनके लिए क्षमा की विनती की प्रभु, जैसे संसार के लोगों ने तुझे क्रूस पर चढ़ाया प्रभु, तूने उनके लिए क्षमा की विनती पिता से की, ऐसे ही परमेश्वर प्रभु जी यीशु मसीह आपसे दुआ करते प्रभु, यदि आपके बेटे बेटियों के विरोध में कई लोग खड़े हैं पिता, यदि प्रभु यीशु लोग उन्हें ठट्टों में उड़ाते प्रभु, उनकी हानि की योजना बनाते हैं, उनके विरोध में पाप किया है प्रभु, आपके बेटे बेटियों के विरोध में प्रभु उन्होंने पाप किया है खुदा, तो आपसे विनती है, आपसे प्रार्थना है प्रभु कि आज आप उनके मन में ऐसा विचार लाइए, आप उनके मन को ऐसा परिवर्तन करें प्रभु, जिन्हें ये माफ करना नहीं चाहते उन्हें ये आज माफ करने पाए पिता, आपके वचन के अनुसार, आपके व्यवहार के अनुसार, जैसा कि आपका व्यवहार है, जैसा आपका सोचना है, वैसे ही प्रभु आज आपके बेटे बेटियां जो तुझ पर भरोसा करते हैं उनका सोचना, उनका व्यवहार वैसा ही हो, तेरे स्वरूप प्रभु जी वो बनने पाए पिता परमेश्वर।
Yes. Amen. Yes.
हाँ खुदा, आज वो अपने गुनाहगारों को माफ करें, आज वो अपने अपराधियों को क्षमा करें। हाँ प्रभु, यदि ऑफिस में, यदि घर में, यदि परिवार में, यदि हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के गुनहगार हैं तो प्रभु होने दीजिए आज एक दूसरे के गुनाहों को माफ करें। यदि बच्चे माता पिता के गुनहगार हैं पिता, यीशु के नाम से प्रभु वो माफ करने पाए पिता परमेश्वर।
Yes. Yes.
आज जो कुछ भी प्रभु इनके रिलेशनशिप में कोई भी अपराध प्रभु इनके विरोधी के द्वारा हुआ है प्रभु, तो आपसे प्रार्थना है कि ये अपने उन लोगों को माफ कर सके, उन अपराधियों को माफ कर सके और प्रभु उसी वचन को पूरा कर सके जैसे कि स्तिफनुस ने किया, जैसे यीशु आपने किया।
Yes. Yes. Yes.
हाँ प्रभु, आज आप अपने लोगों के हृदय में ऐसी क्षमा वाला भाव उत्पन्न करें प्रभु कि वो हर एक को क्षमा करे जिन्होंने इनके विरोध में पाप किया है, ताकि परमेश्वर पिता स्वर्ग में एक बड़ा आनंद मनाया जाए प्रभु, ताकि स्वर्ग प्रभु तेरे लोगों के लिए खुल जाए प्रभु, और वो वचन जो तूने पूरा किया वो तेरे बेटे बेटियां भी पूरा करने पाए प्रभु।
Amen. Amen. Yes. Amen.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
हाँ मेरे प्रभु, हम सबको ऐसा आप बनाए परमेश्वर कि जिस प्रकार तेरा वचन कहता है अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा करो, उसी प्रकार यीशु मसीह हम सब भी अपने अपराधियों के अपराधों को क्षमा करने वाले हो सके।
Yes.
आज की सुबह में ऐसा आप बनाइए।
Yes.
आज के दिन में सुख शांति समृद्धि आप अपने लोगों को दे, शांति दे प्रभु, आनंद से भरे परमेश्वर, इनके कामों में सफलता दे, इन्हें इनके जीवन में सफल करे, इनके परिवार में सफल करे, इनके बच्चों को सफल करे, इनके जीवन की रुकावटों को, बाधाओं को और रुके हुए कामों को प्रभु बनने में आप सहायता करें प्रभु यीशु मसीह।
Yes. Amen. Yes. Thank you, Jesus.
और प्रभु छोटी से छोटी जरूरत, बड़ी से बड़ी जरूरत आप पूरा करें और विशेषकर अच्छा स्वास्थ्य आज के दिन में दे, हर एक को स्वस्थ रखे, भला चंगा रखे।
Amen.
और जो इस समय बीमार है पिता, उनसे आपके लिए चंगाई को मांगते हैं। आपने कहा मांगो तुम्हें दिया जाएगा, और यीशु मसीह आप वचन में कहते हैं कि यदि तुम मेरे नाम से पिता से मांगोगे तो वे तुम्हें देगा।
Yes.
प्रभु हम पिता आपसे मांगते हैं आपके प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से कि आप अपने लोगों को जो इस समय बीमारी में है, रोग में है, दर्द में है, पीड़ा में है, नाना प्रकार के रोगों से ग्रसित है पिता, आपसे दुआ है पिता कि आप उन्हें छू लें और चंगा करें।
Yes, Lord. Yes. Yes.
आप उन्हें छू कर चंगा करें, उनके शरीर से हर एक रोग, हर एक बीमारी नष्ट हो जाए और वो छू कर आप उनके शरीर के रोगों को नष्ट करें और वो भले चंगे हो जाएं यीशु के नाम से।
Amen.
प्रभु कोरोना Virus से आप उन्हें प्रोटेक्ट करें प्रभु यीशु मसीह।
Amen. Yes.
और जो लोग कोरोना से ग्रसित है यीशु के नाम से कोरोना वायरस उनके शरीर से नष्ट हो जाए यीशु के नाम से।
यीशु के नाम।
मेरे प्रभु ठंड से होने वाली बीमारियों से आप इन्हें छुटकारा दें प्रभु।
आमीन।
धन्यवाद, तेरी चंगाई बहने लगे, उनके शरीर में बहने लगे प्रभु, और वो चंगे हो जाएं। Thank you father.
यीशु के
आज प्रभु इन्हें हर एक दुष्ट से, हर एक दुष्ट की योजनाओं से बचाएं प्रभु, और तेरी योजना, तेरी इच्छा आपके लोगों के जीवन में पूरी हो। जिन भाई बहनों ने आपके राज्य में अपने बीज को बोया है पिता यीशु के नाम से उन्हें फलवंत करें।
यस।
उनके घर, उनके घर में, उनके परिवार में किसी भी भली वस्तु की घटी कमी ना हो, उनके खत्ते हमेशा भरे रहे और जो कुछ भी कमाए उस पर बरकत हो और उसका सुख आनंद उनके बच्चे, उनका परिवार लेने पाए और वो आनंद मनाए प्रभु यीशु मसीह, और अपरंपार आशीषें उनके ऊपर खुल जाएं खुदा।
आमीन। यस। आमीन।
धन्यवाद प्रभु, आप उन्हें सौ गुना मल्टीप्लाई करके रिटर्न करें प्रभु। धन्यवाद प्रभु, सारी बातों में आपको धन्यवाद देते हैं। आपके बेटे बेटियों के लिए, सुंदर संगति के लिए, हम सबको एकत्रित करने के लिए, अपने वचन से, प्रार्थना से उत्साहित करने के लिए प्रभु धन्यवाद। यीशु आपके हाथों में सारी बातों को सौंपते हैं और यीशु के नाम से विनती को मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।
आमीन।